Welcome to new lesson. अगर आप अपने google ads अकाउंट में जाओगे टूल्स एंड सेटिंग्स सेक्शन के अंदर और ऑडियंस मैनेजर के अंदर, तो यहाँ पे हमने देखा था कि कैसे हम अलग-अलग ऑडियंसेस बना सकते हैं। अगर मैं प्लस करूँ तो हमने ये बड़ी सारी ऑडियंसेस बना के देखी थी, वेबसाइट यूजर की हमने बनाई थी, राइट, कि यहाँ पे कौन कितने पेजेस पे किसने विजिट किया है, वो ऑडियंस हम यहाँ पे बना सकते हैं। यहाँ पे एक ऑडियंस थी customer list, right, customer list कि हम, अ, हमारे पास कुछ कस्टमर्स हैं, अ, उनका डेटा हम गूगल के अंदर अपलोड कर सकते हैं और उन्हें हम ऐड दिखा सकते हैं। अगर, अ, आपने फेसबुक एड्स वाला कोर्स लिया है मेरा, तो आपने देखा होगा ऐसा एक ऑप्शन फेसबुक एड्स के अंदर भी होता है कि हम, अ, एक, अ, कस्टमर की लिस्ट है, अ, उस लिस्ट को हम, अ, गूगल के अंदर अपलोड कर सकते हैं और, अ, उन्हें हम, अ, सॉरी फेसबुक के अंदर अपलोड कर सकते हैं और उन्हें हम ऐड दिखा सकते हैं। सेम फीचर गूगल के अंदर भी है। अगर आप यहाँ कस्टमर लिस्ट में जाओगे तो यहाँ पे आप अपलोड कर सकते हो, बट आप देख सकते हो ये दिखा रहा है your account is currently not eligible to use customer match, है ना, कि अकाउंट एलिजिबल नहीं है, राइट। तो अकाउंट कब एलिजिबल होगा, कब आप ये काम कर सकते हो, तो ये काम आप तब कर सकते हो जब आपका जो एड अकाउंट है वो गूगल के सारे you know compliances को फॉलो करता हो, इसकी हिस्ट्री अच्छी होनी चाहिए आपकी, प्लस आपकी पेमेंट हिस्ट्री अच्छी होनी चाहिए, है ना, प्लस आपका एड अकाउंट, आपका गूगल एड अकाउंट एटलीस्ट 90 दिन पुराना होना चाहिए। कितने दिन जी? 90 दिन। आपका जो गूगल एड अकाउंट है वो एटलीस्ट 90 डेज पुराना होगा, तब आप ये बना सकते हो। प्लस एक और कंडीशन क्या है, आपका जो लाइफ टाइम एड स्पेंड है, जो भी आपका गूगल एड अकाउंट है जिसमें आप ये काम करना चाहते हो, उस गूगल एड अकाउंट का लाइफ टाइम स्पेंड पचास हजार डॉलर से ज्यादा होना चाहिए। कितना होना चाहिए? पचास हजार डॉलर से ज्यादा होना चाहिए, तभी आप ये काम कर सकते हो। अगर आपका एड अकाउंट आईएनआर में है तो आप इसको आईएनआर में कन्वर्ट कर सकते हो, राइट। ये सारी कंडीशन होंगी तब आप जाके यूजर डेटा अपलोड कर सकते हो और इन्हें ऐड दिखा सकते हो, राइट। और जब तक आपके पास ये नहीं है तो आप बाकी अपनी नॉर्मल एड्स, नॉर्मल रीमार्केटिंग जो आपने सीखी थी, वेबसाइट विजिटर, ऐप यूजर और, अ, यूट्यूब यूजर, जो हमने यूट्यूब में देखा था कि हम यहाँ पे ऑडियंस बना सकते हैं, है ना, तो वो सारी ऑडियंसेस आप बना सकते हो और आप उन्हें ऐड दिखा सकते हो। ठीक है जी, so that's it from this lesson.